हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? मज़े में हो? तो आज हम लोग rimjhim कक्षा चार में पाठ क्रमांक एक मन के भोले भाले बादल को अच्छे से पढ़ेंगे, गाएंगे और खूब इंजॉय करेंगे और एक एक चीज़ों का मतलब को हम लोग समझेंगे। तो चलिए बच्चों, हम लोग शुरू करते हैं। झब्बर झब्बर बालों वाले, गुब्बारे से गालों वाले, लगे दौड़ने आसमान में, झुमझुम कर झुमझुम कर काले बादल। तो बच्चों देखिए, इसका मतलब क्या है कि आप जब भी बादलों को देखे होंगे तो बादलों के बाल जो है ना जब्बर जब्बर होते हैं। तो जब्बर का मतलब क्या होता है? घुंघराले, बड़े बड़े ऐसे व्यक्तियों के बाल जिनके बाल घुंघराले होते हैं और काफ़ी बड़ी मात्रा में होते हैं, उनको हम लोग जब्बर जब्बर बाल बोलते हैं। और साथ ही साथ बच्चों, अगर आप बादलों को देखेंगे तो उनके गाल जो है ना बिल्कुल एकदम फूले हुए रहते हैं। जैसे कई बच्चे काफ़ी मोटे ताज़े होते हैं तो उनके गाल फूले फूले दिखते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही जो बादल होते हैं उनके गाल जो हैं फूले फूले रखते हैं। लगे दौड़ने आसमान में, तो बादल क्या होते हैं, आसमान में ज़ोर ज़ोर से दौड़ लगाते हैं। कभी एक दिशा से भागते हैं ज़ोर से, कभी दूसरी दिशा में भागते हैं। आपको ऐसा लगेगा जैसे वापस में बादल जो हैं आकाश में दौड़ लगा रहे हैं। फिर दूसरा है झूम झूम कर काले बादल। तो ये जो बादल होते हैं वो हमेशा झूमते रहते हैं। जैसे कोई आदमी नाचता है ना तो झूम झूम कर मतलब पैर को हिला हिला के डांस करते रहता है, बिल्कुल वैसे ही काले बादल जो हैं झूमते रहते हैं। चलिए अब अगला लाइन पढ़ते हैं। कुछ जोकर से तोंद फुलाए, कुछ हाथी से सूंड उठाए, कुछ ऊँटों से कुबड़ वाले, कुछ परियों से पंख लगाए। तो बच्चों यहाँ पे आप चित्र में देख सकते हैं कि कुछ जो हैं जोकर से तोंद फुलाए हुए हैं। तोंद क्या होता है बच्चों? जिनका पेट जो है मोटा रहता है, तो मोटे पोट पेट को हम लोग तोंद बोलते हैं, है ना। फूले हुए पेट को हम लोग क्या बोलते हैं? तोंद बोलते हैं। और जो जोकर बन जाते हैं और जोकर बन के बच्चों को हंसाते हैं ना, तो उनका जो है ना पेट जो है हमेशा वो फूला हुआ रहता है, कुछ बड़ा साइज में पेट उनका रहता है। और कुछ जो बादल हैं वो ऐसे दिखाई देते हैं जैसे कि यहाँ पे चित्र में आप देख सकते हैं, जैसे कोई हाथी जो है ना अपना सूंड उठाया हुआ है। यहाँ पे देखिए एक हाथी है जो अपना सूंड उठाया हुआ है, बिल्कुल ऐसे ही कुछ बादल नज़र आते हैं। और साथ ही साथ बच्चों कुछ बादल जो हैं वो ऊँट के कुबड़ तरीके से दिखते हैं। ऊँट का जो कुबड़ होता है, यहाँ पे आप चित्र में देख रहे होंगे, इस टाइप से ये बादल जो हैं ऊँट के कुबड़, माने ऊँट का कुबड़ क्या होता है, ऊँट का वह भाग जो ऊपर की तरफ उभरा हुआ रहता है जिसमें वो अपना पानी स्टोर करके रखता है। साथ ही साथ बच्चों यहाँ पे जो है कुछ बादल जो है ना वो परियों से पंख लगाए हुए भी नजर आते हैं। यहाँ पे आप चित्र में देख सकते हैं कि कुछ बादल जो हैं आपको दिख रहा है कि ये परियों जैसे इनके पंख होते हैं। ठीक है बच्चों, अब चलिए आगे पढ़ते हैं।
आपस में टकराते र र शेरों से मतवाले बादल। तो बच्चों, ये जो बादल हैं आपस में टकराते रहते हैं। जैसे बोल रहे हो कि मेरा जगह है, जो मेरे से आएगा मैं उससे टकराऊंगा, उससे लड़ूंगा। जैसे शेर जो है ना अपने इलाके को, अपने इलाके में किसी दूसरे शेर को आने नहीं देते, जैसे ही दूसरा शेर आता है उससे जाके वो लोग लड़ने लगते हैं। तो बिल्कुल वैसे ही शेरों की तरह ही बादल भी मतवाले होते हैं। चलिए अब आगे पढ़ते हैं। कुछ तो लगते हैं तूफानी, कुछ रह रह करते शैतानी, कुछ अपने थैलों से चुपके झर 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 बरसाते पानी। तो बच्चों, इसमें कुछ बादल जो है ना काफ़ी तूफानी लगते हैं। तूफानी क्या होता है, जब हवा ज़ोर ज़ोर से चलने लगता है और इतना ज़ोर से हवा चलने लगता है कि आसपास की सारी चीज़ें हिलने लगती हैं, पेड़ पौधे भी हिलने लगते हैं। और कुछ बादल जो हैं हमेशा शैतानी करते रहते हैं, कभी अचानक से आ जाएंगे, ज़ोर से पानी गिरा देंगे, या अचानक से आके ज़ोर से आवाज़ कर देंगे। तो इस प्रकार की शैतानी जो है बादल करते रहते हैं। कुछ अपने थैलों से चुपके, तो देखिए थैलों का मतलब क्या है कि जो बादल होते हैं उनमें पानी भरा रहता है, है ना। तो कुछ बादल क्या होता है, वो तुरंत आते हैं और पानी आके ना तेज़ी से मूसलाधार बारिश को करवाने लगते हैं, करने लगते हैं, तेज़ गति में पानी गिराने लगते हैं। तो इस प्रकार से क्या होता है, ये झरझर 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 पानी गिराते रहते हैं, ठीक है ना। तो इसी को बोला है लेखक कि ये जो हैं जोर से पानी गिराते हैं। चलो अब आगे पढ़ते हैं। नहीं किसी की सुनते कुछ भी, ढोलक ढोल बजाते बादल। और बादल जो है ना बच्चों किसी की नहीं सुनते हैं। अगर आप कुछ भी बोलें उनको उससे कोई लेना देना नहीं रहता है, और वो आपस में जोर जोर से टकराते रहते हैं, गड़गड़ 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 की आवाज़ निकालते हैं, ढाई ढाई की आवाज़ निकालते हैं, जोर जोर से बिजली चमकाते हैं। और बिल्कुल जैसे ढोलक कोई बजाता है, ढोल को कोई बजाता है, उसी प्रकार से लोग ढोलक और ढोल को बजाते रहते हैं। अब चलिए आगे पढ़ते हैं। रह रह कर छत पर आ जाते, फिर चुपके ऊपर उड़ जाते, कभी कभी जिद्दी बन करके बाढ़ नदी नालों में लाते। तो बच्चों, ये जो बादल होते हैं ना, वो कभी एकदम आसमान साफ रहता है, आप ध्यान देंगे तो, और बारिश के दिनों में आसमान साफ रहता है। कुछ देर बाद क्या होता है, तेज गति से बादल आ जाते हैं छत के ऊपर में और बादल पूरा भर जाता है। फिर चुपके से उड़कर वो कहीं और चले जाते हैं। लेकिन कभी कभी इतने जिद्दी हो जाते हैं किसी जिद्दी बच्चे की तरह कि ना बहुत ज़ोर ज़ोर से पानी गिरा देते हैं, इतना ज़ोर ज़ोर से मूसलाधार पानी गिराते हैं कम समय में कि जो नदी नाले हैं ना उनमें इतना पानी भर जाता है, इतना पानी भर जाता है कि उनमें बाढ़ आ जाता है। चलिए अगला लाइन पढ़ते हैं। फिर भी लगते बहुत भले हैं मन के भोले भाले बादल। तो बच्चों, फिर भी ये जो बादल है ना बहुत भले लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, क्योंकि गर्मी के महीने में हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। उसके बाद जब बादल आते हैं तो बादल आने के बाद क्या होता है, पानी गिरता है, और पानी गिरने के बाद मौसम सुहाना हो जाता है, पेड़ पौधों को, जानवरों को पानी मिल जाता है। तो बच्चों, इसके रचयिता हैं कल्पनाथ सिंह जी। अब चलिए इसके प्रश्नों को हम देखते हैं।
तो बच्चों इसमें तुम्हारी समझ से में कभी कभी जिद्दी बन करके बाढ़ नदी नालों में लाते। तो इसका प्रश्न है कि बादल नदी नालों में बाढ़ कैसे लाते होंगे? तो बादल जो है ना एक समय में काफ़ी तेज़ गति में पानी गिराते हैं और जो ज़ोर से पानी आता है तो पानी का प्रवाह इतना हो जाता है बच्चों, पानी इतना ज़ोर से बहता है नदी नालों में पहुंचता है कि नदी नालों में बाढ़ आ जाता है। नहीं किसी की सुनते कुछ भी ढोलक ढोल बजाते बादल। तो बच्चों इसमें प्रश्न है कि बादल ढोलक कैसे बजाते होंगे? तो बादल ढोलक इस तरह से बजाते हैं कि वो आपस में ज़ोर ज़ोर से टकराते हैं और आपस में टकराने के कारण जो जो गड़गड़ गड़गड़ गड़ की आवाज़ होती है, ढाई ढाई की आवाज़ होती है, इस प्रकार से बादल जो है ना ढोल बजाते हैं। अगला जो है, कुछ तो लगते हैं तूफानी, कुछ रह रह करते शैतानी। तो बादल कैसे शैतानियाँ करते होंगे? तो बादल क्या करते हैं, अचानक मौसम हम लोग का साफ रहता है, आकाश में बादल नहीं रहते हैं, अचानक से बादल आ जाते हैं और बादल आके ज़ोर ज़ोर से पानी गिरा देते हैं या आपस में टकराने लगते हैं और टकराने के बाद ज़ोर ज़ोर से आवाज़ करते हैं, जिनको सुनने के बाद आदमी और बाकी लोग काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं। इस प्रकार से बादल जो है ना वो शैतानी करते हैं। अब अगला है कैसा कौन। तो इसमें सूरज सी चमकीली, सूरज सी चमकीली क्या होता है बच्चों? थाली। चंदा सा, चंदा सा गोरा क्या होता है? दूध। हाथी सा भारी भरकम वजनी क्या होता है? भैंस या भैंसा। जोकर सा मज़ेदार, जोकर सा मज़ेदार क्या होता है? खिलौना, कार्टून। परियों सा प्यारा या प्यारी, ये क्या होता है? फूल या बच्चे या बच्ची। गुब्बारे सा फूला हुआ मोटा, तो गुब्बारे से फूला हुआ क्या होता है? तोन, है ना, फूला हुआ पेट, तोन। ढोलक सा, ढोलक सा मोटा, ढोलक सा मोटा क्या होता है? ये होता है हाथी। तो बच्चों अब आगे हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, इसका कविता से आगे में है। तूफान क्या होता है, बादलों को तूफानी क्यों कहा गया है? तो जब बादल आते हैं बच्चों तो पहला हम बताते हैं तूफान क्या होता है। तो जब बादल आने से ज़ोर ज़ोर से हवा जब चलती है और ज़ोर ज़ोर से हवा चलने के कारण क्या होता है कि आसपास की चीज़ें हिलने डुलने लगती हैं और चारों तरफ ऐसा लगता है कि हर चीज़ गिर जाएगा, तो इसको तूफान बोला जाता है। बादलों को तूफानी क्यों कहा गया है? क्योंकि बादल जब भी आते हैं तो ज़ोर ज़ोर से हवा बहने लगती है और चीज़ें आपस में टकराने लगती हैं, पेड़ पौधे उखड़ने लगते हैं और ज़ोर ज़ोर से बादल बारिश करते हैं, इसीलिए बादलों को तूफानी कहा गया है। साल के किन किन महीनों में ज़्यादा बादल छाते हैं? तो बच्चों प्रश्न रखा है, तो साल में जून के आखिरी से जुलाई और अगस्त में ज़्यादा बादल छाते हैं। बच्चों प्रश्न क्रमांक है, कविता में काले बादलों की बात की गई है, क्या बादल सचमुच काले होते हैं?
तो कविता में काले बादलों की बात की गई है, लेकिन बादल जो है ना, जब तेज बारिश होने रहता है, जब तूफान आना रहता है, उसी समय बादलों का रंग जो है काला दिखाई देता है, नहीं तो बादल जो है आमतौर पर नीले या सफ़ेद रंग के होते हैं। अगला जो प्रश्न है, कक्षा में बातचीत करो और बताओ कि बादल किन किन रंगों के होते हैं। तो ये तो कक्षा की बात है, आप लोग आपस में चर्चा करके बात कर सकते हैं, देख सकते हैं आसमान में कि बादल किस किस रंग के होते हैं। अगला जो है, कैसे कैसे बादल, तो तरह तरह के चित्र बनाओ। देखिए इसमें पहला जो है उसमें बोला है ये कि हम लोग को काले और डरावने बादलों का चित्र बनाना है। तो यहाँ पे हम लोग चित्र बना सकते हैं इस प्रकार से। देखिए यहाँ पे मैं कोशिश कर रहा हूँ चित्र बनाने का, आप लोग अपने अपने तरीके से बना सकते हैं। ये काले और डरावने बादल हैं। अगला जो चित्र है बच्चों, ये आप लोग बनाइएगा गुब्बारे से गालों वाले। तो इसमें गुब्बारे से गालों वाले का चित्र आपको बनाना है और हल्के फुल्के सुहाने बादलों का यहाँ पे चित्र बनाना है। आगे चलते हैं। तो कविता में बादलों को भोला कहा गया है। इसके अलावा बादलों के लिए और कौन कौन से शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, नीचे लिखे अधूरे शब्दों में को पूरा करो। तो बच्चों यहाँ पे म से क्या है, म से है मतवाला, मतवाले, और जी से है जिद्दी, स से है शैतानी, और तू से है तूफानी। ठीक है बच्चों, अब आगे देखते हैं कि कुछ अपने थैलों से चुपके झरझर झर बरसाते पानी। तो पानी के बरसने की आवाज़ झर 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 होती है, पानी की बरसने की कुछ और आवाज़ें लिखिए। तो इसमें बच्चों हम लोग लिखेंगे जैसे पानी जो है टिप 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 करके आवाज़ के साथ गिरता है और टप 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 भी आवाज़ के साथ गिरता है, साथ ही साथ rimjhim rimjhim भी ये गिरता है। और छप छप की आवाज़ के साथ भी ये गिरता है। तो बच्चों अब आगे देखते हैं कैसे कैसे पेड़ है ना, बादलों की तरह पेड़ भी अलग अलग आकार के होते हैं, कोई बरगद से फैला हुआ, कोई नारियल के पेड़ जैसा ऊंचा और सीधा। अपने आसपास अलग अलग पेड़ों को देखिए और उनमें क्या क्या आकार दिखाई देता है, इसके लिए आपको एक कविता तैयार करना है। तो बच्चों देखिए इस प्रकार से हो गया। तो बच्चों थैंक यू।